इन दिनों यातायात पुलिस विभाग द्वारा यातायात सुरक्षा माह मनाया जा रहा है, जिसके तहत अब एक फरवरी से हाईवे और सेंट्रल एवेन्यू पर चलने के लिए नए नियम लागू हो रहे हैं। लागू नियम का पालन नहीं किया तो होगी बड़ी कार्रवाई। तो हो जाए सावधान और देखें क्या है नियम जो एक फरवरी से लागू होने वाला है।
अब वे लोग सावधान हो जाएँ जो बिना हेलमेट के दोपहिया वाहन चलाते हैं और सेंट्रल एवेन्यू और हाईवे पर चलते हैं, क्योंकि एक फरवरी से यातायात विभाग durg द्वारा सेंट्रल एवेन्यू और हाईवे पर चलते समय दोपहिया वाहन चालकों के लिए हेलमेट पहनना अनिवार्य कर दिया गया है और ऐसा नहीं करने पर बड़ी कार्रवाई का सामना दोपहिया वाहन चालकों को करना पड़ सकता है। इसके पूर्व भी यातायात विभाग द्वारा लगातार बैनर पोस्टर के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जाता रहा है कि दोपहिया वाहन चालक वाहन का चालन करते समय बिना हेलमेट न चलें और तीन सवारी भी न चले। बावजूद इसके दोपहिया वाहन चालक गैर जिम्मेदार तरीके से वाहन का चालन करते हैं और अपनी ज़िंदगी को खतरे में डालते हैं। परंतु एक फरवरी से यह नियम काफ़ी सख्ती के साथ लागू किया जा रहा है। वहीं सड़क सुरक्षा माह के अंतर्गत एक नया नज़ारा भी देखने को मिला, जहां नेहरू नगर चौक पर सिग्नल लाइट विगत कुछ दिनों से खराब पड़ी हुई है, जिसके अभाव में यातायात आरक्षकों को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। एक फरवरी से लागू होने वाले सख्त नियम के बारे में यातायात पुलिस विभाग durg के डीएसपी सतीश ठाकुर ने ACN news टीम को जानकारी दी है।
सड़क सुरक्षा समिति की बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें जिलाधीश महोदय, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय उपस्थित थे। जिसमें ये निर्णय लिया गया है कि एक फरवरी से नेशनल हाईवे में दो पहिया वाहन चालकों के लिए हेलमेट अनिवार्य रहेगा और उसी प्रकार सेंटर रेवेन्यू में दो पहिया वाहन चालकों के लिए हेलमेट अनिवार्य है। तो ये दोनों रोड में पायलट प्रोजेक्ट के तहत हेलमेट में कार्रवाई की जाएगी और अलग से पॉइंट, चेकिंग पॉइंट भी लगाया जाएगा और जो भी हेलमेट नहीं पहनेगा उसमें सख्त कार्रवाई करेंगे। और इसके अलावा हम लोग कैमरे के माध्यम से मॉनिटरिंग करेंगे, यदि कोई हेलमेट पहना नहीं मिलता है तो उसका चालान भी भेजेंगे, क्योंकि लगातार देखने में ये आता है कि जो दुर्घटनाएं अधिकांश दोपहिया में ऐसे व्यक्ति शिकार होते हैं जो हेलमेट नहीं पहनते हैं। तो इसमें सख्त कार्रवाई करते हुए कल से विशेष अभियान चेकिंग पॉइंट लगाया लगाया जाएगा। और जो सड़क सुरक्षा समिति की बैठक में ये भी निर्णय लिया गया है कि जो आठ नए ब्लैक स्पॉट बनाए बने हैं उसमें भी इंजीनियरिंग सुधार किया जाए, उसमें जो भी कैट्स आई है और रम्बलर ब्रेकर बनाना है, संकेतक बोर्ड है, साइन बोर्ड है और रोड मार्किंग है, उसको भी शीघ्र से पूरा पूरा किया जाएगा। और एनएच में जो डबरा पारा का फ्लाईओवर बन रहा है और उसको भी शीघ्र कंप्लीट करने के लिए 12 फरवरी की गाइडलाइन दिया गया है, उसको चालू कर, कर दिया जाएगा, तो जिससे निश्चित रूप से लोगों को और आम नागरिकों को काफ़ी सुविधा मिल पाएगी।
एक तरफ जिले में यातायात व्यवस्था सुधारने के लिए यातायात पुलिस विभाग एक बार फिर हेलमेट नियम को सख्ती से लागू कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर सड़क सुरक्षा माह मनाते हुए भी सड़क के चौक चौराहों पर सिग्नल लाइट खराब पड़ी हुई है। ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.